हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pariksha Plus पर। मैं हूं रमन मिश्रा। दोस्तों, मैंने आपसे शुरुआत की है, आपको इस समय जो पहला वीडियो मिला उसमें मैंने आपको बताया पॉलिटी एंड गवर्नेंस के बारे में, जो भाग एक के तौर पर था। ठीक है, यह वीडियो जीएस प्लस के अंतर्गत आपको मैं दे रहा हूं। आज जो हम विधिवत इससे पहले वीडियो में आपने पढ़ा तमाम उन बातों को जिनसे आपके बहुत सारे पॉइंट्स आपके जो है क्लियर हुए होंगे। बहुत सारे लोगों ने कमेंट के माध्यम से बताया कि सीरीज कैसी लगी। जो भी व्यक्ति, ठीक है, आप वीडियो को देखते हैं तो जो चीजें आपको खास लगती हैं उसे जरूर आप कमेंट में बताएं, ताकि हमारा जो प्रयास है यह हमें स्वयं से सकारात्मक ऊर्जा देता रहे और आप सभी के जो कमेंट्स होते हैं वो हमें एक ऊर्जा का संचार करते हैं। चलिए आज जो हम बात करेंगे, आज सबसे विधिवत जो हमें बात करनी है उसके बारे में सबसे पहली चीज तो हम बात करेंगे कि संविधान के प्रकार क्या-क्या हैं, आखिर ये चीजें क्या-क्या आती हैं, विश्व में कैसे कैसी चीजें आपको दिखाई पड़ती। जब संविधान आपके अलग-अलग प्रकार होंगे तो जाहिर सी बात है कि जैसे भारत में आप न्यायपालिका की स्थिति देखते हैं तो भारत में न्यायपालिका की स्थिति और विश्व में न्यायपालिका की स्थिति, न्यायपालिका और विधायिका के संदर्भ और विधायिका और कार्यपालिका के संदर्भ में क्या-क्या चीजें अलगाव करती हैं, किनसे क्या प्रभाव न्यायपालिका पर पड़ता है और न्यायपालिका की शक्तियों से क्या प्रभाव विधायिका पर पड़ता है या कार्यपालिका पर पड़ता है, इन सभी के बारे में आज हम लोग विधिवत चर्चा करेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लोकतंत्र को कि लोकतंत्र क्या है आखिर। ठीक है, लोकतंत्र की परिभाषा आप सभी जानते हैं कि अमेरिका के जो राष्ट्रपति रहे अब्राहम लिंकन, उनके द्वारा दी गई। तो लोकतंत्र क्या जैसा हम सोचते हैं यही लोकतंत्र है, जैसा हम देखते हैं क्या यही लोकतंत्र है? विश्व में सरकारें अलग-अलग राष्ट्रों में किस प्रकार चलती हैं, इन सभी को हमें बहुत अच्छे से समझना है। दूसरी बात, लोकतंत्र में सबसे पहले जो आपके प्रमुख विधि शास्त्री हैं उन विधि शास्त्रियों के द्वारा क्या-क्या परिभाषा बताई गई है इसको भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि विश्व के में जो विभिन्न आधारों पर लोकतंत्र चल रहे उन विभिन्न आधारों पर लोकतंत्र के क्या-क्या प्रकार हमें देखने को मिलते हैं। यानी जैसे
चलिए दोस्तों, आज हम शुरुआत करते हैं लेक्चर टू। लेक्चर टू में अभी जो हमें पढ़ना है, इससे पहले जैसा कि मैंने बताया अभी आपको सारी चीज़ें कि आज किन किन पॉइंट्स पर हमें बात करना है। तो आज पॉइंट्स में सबसे पहली जो चीज़ें हैं उसमें हम लेकर चल रहे हैं संविधान के प्रकार को, यानी संविधान के प्रकार क्या होते हैं और किस संविधान में क्या चीज़ें कंपलसरी होती हैं। इस चीज़ को हमें जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप जानते हैं कि विश्व में दो तरीके के संविधान पाए जाते हैं। एक आपका होता है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन और दूसरा होता है जो रिटन नहीं है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं अलिखित संविधान, यानी जो लिखा नहीं है, लोगों ने जैसे चाहा वैसे उस चीज को मान लिया या जब चाहा उसमें कुछ ना कुछ चीजें जोड़ते चले गए। जो लिखित संविधान है, लिखित संविधान का प्रभाव अपना एक अलग होता है और अलिखित संविधान है, इनका प्रभाव अपना अलग होता है। इन्हीं के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं।
भाग वन के बारे में मैंने आपको संपूर्ण चीजें उसमें बताई थी, आज हम लोग भाग दो पर हैं। तो देखिए, जिन देशों में भी लिखित संविधान होता है वहां संविधान की सटीक व्याख्या करने का जो दायित्व होगा वह न्यायपालिका के पास होगा। JUDICIARY इसमें मेन रोल निभाती है, यानी अगर संविधान की व्याख्या का हक आया तो वहां पर सबसे बड़ी चीज किस पर जाएगी, वहां की JUDICIARY पर जाएगी। अभी आपने देखा कि जो कुछ जहां पर राजतंत्र होता था, राजा ने जितना कुछ कह दिया वो सब कुछ क्या हो गया, वहां के कानून हो गए, वहीं अंतिम उसका क्या हो गया, कर्ता धर्ता हो गया, उसने जो बोला उस पर कोई सवाल नहीं उठाए जा सकते। लेकिन यहां पर जब संविधान की, मान लीजिए कोई ऐसा देश है जिसका अपना रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसे जब संविधान की अपनी व्याख्या करनी होगी तो उस देश की न्यायपालिका के द्वारा कही गई बातों को ही सर्वमान्य रूप से स्वीकार किया जाएगा, जिससे न्यायपालिका की शक्ति और बढ़ जाती है। जाहिर सी बात है, जब न्यायपालिका संविधान की सटीक व्याख्या करेगी तो न्यायपालिका की शक्ति वहां ज्यादा बड़ी होगी। पुनः जिन देशों के संविधान नागरिकों को मूल अधिकारों की गारंटी देते, जैसे इंडिया का अपना संविधान है, यहां पर मूल अधिकारों की गारंटी अपने सारे नागरिकों को भारतीय संविधान जो है सभी को देता है। ऐसे कोई भी राष्ट्र है, चाहे अमेरिका है चाहे आपका इंडिया है, अगर वहां पर संविधान नागरिकों के मूल अधिकारों की गारंटी देता है तो वहां जो न्यायपालिका होगी मूल अधिकारों की संरक्षक होगी, यानी guardian of the fundamental right क्या होगी, आपकी JUDICIARY होगी, वहां की JUDICIARY होगी जिस देश में मूल अधिकारों के जो है किसका गारंटी का अधिकार अगर नागरिकों को दिया गया है। समझ गए। और जब मूल अधिकारों की गार्जियन बनेगी आपकी न्यायपालिका, तो जो जुडिशियल रिव्यू का सिस्टम है, न्यायिक पुनर्विलोकन की जो शक्ति है न्यायपालिका की, इस शक्ति में और ज्यादा कहीं ना कहीं मजबूती मिलती है। इस शक्ति, यह शक्ति न्यायपालिका की और बढ़ जाती है। कौन सी? न्यायिक पुनर्विलोकन की, जुडिशियल रिव्यू की। तो यहां से जो तथ्य आपके सामने निकल के आए उसमें यह चीज निकल आती है कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन जिन भी देशों का है उस देश की न्यायपालिका एक कहीं ना कहीं अलिखित संविधान के जहां पर है उन देशों की न्यायपालिका से कुछ ना कुछ कदमों को हट के आपके सामने रखती है। उनमें सबसे बड़ी चीज क्या होती है, उनमें जो व्यापक आपका रोल निभाता है वह रोल निभाता है कि अगर उन देश के नागरिकों को मूल अधिकारों की जो है गारंटी दी गई है, अगर न्यायपालिका को किस चीज की, न्यायपालिका की शक्ति बढ़ जाती है अगर न्यायपालिका को यह अधिकार है कि संविधान की सटीक व्याख्या न्यायपालिका करे। समझ गए। अब अपने यहां जो दो तरीके के, देखो एक मैंने बताया था आपको कि जो विधायिका है हमारे यहां, जिसको हम लेजिस्लेटिव बोलते हैं या लेजिस्लेचर बोलते हैं, जो विधायिका यानी हमारी संसद पार्लियामेंट जो कानूनों का निर्माण करती है, तो कानून हमारे यहां दो तरीके से बनते हैं।
इन दोनों तरीकों में मैंने आपको बताया कि एक ऐसा कानून जो विधायिका बना के हमें दे दे और एक ऐसा कानून जो आपके किसी केस पर निर्णय के द्वारा JUDICIARY बना दे, जिनको हम केस लाज बोलते हैं, ठीक है। जो केस लाज होते हैं या विधायिका के द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं, अगर इन पर हम बात करें तो देखिए दो तरीके के कानून कहां कहां से यह सिद्धांत आए, इसको समझिए। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया यानी एक बाकायदा संसद द्वारा नियम बनाया जाए और उसके द्वारा एक कोई सिस्टम बनाया जाए, प्रोसीजर बनाया जाए, एक कानून तो इस प्रकार से बनता है जिसको हम बोलते हैं प्रोसीजर स्टेबलाइज्ड बाय लॉ। यह एक ब्रिटिश सिद्धांत है, यानी जो ब्रिटेन के द्वारा दिया गया सिद्धांत है वहां पर यह लगाया आरोपित सिद्धांत है, वहां पर इसका प्रयोग व्यापक होता है। दूसरा क्या आता है, यथोचित विधिक प्रक्रिया, यानी किसी भी कानून को लाने के लिए विधिवत प्रक्रिया का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। उसमें अगर जन जो है भागीदारी भी चाहिए तो जन भागीदारी भी होनी चाहिए। यह सिद्धांत अमेरिका का सिद्धांत है, ठीक है। तो एक आपका हो गया कौन सा, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, और दूसरा हो गया यथोचित विधिक प्रक्रिया, यानी उचित क्या है उसके अनुसार किसी विधिक प्रक्रिया को अपनाया जाना, जो कि आपके अमेरिका के सिद्धांत के द्वारा है। अपने यहां अगर इसी चीजों में देखें तो एक एजेंसी है एनबीए की, जिसको हम न्यूज ब्रॉडकास्ट एसोसिएशन बोलते हैं। ये चुनाव आयोग की सहयोगी संस्था है, ठीक है। इसका भी कार्य क्या है, इसका भी कार्य कहीं ना कहीं इन्हीं सबके अंतर्गत आता है, ठीक है। किसके, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया हो गई या आपके यथोचित विधिक प्रक्रिया। और पीसीआई के बारे में जानते हैं, ये आपकी प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया होती है, यानी जो हमारी आ, सारी सूचनाएं होती है मीडिया की, उसकी परिषद ये है आपकी भारतीय प्रेस परिषद के। पेड न्यूज के बारे में अगर हम देखते हैं तो भारत में कोई नियम ही अपना नहीं बना है कि पेड न्यूज में हम क्या-क्या चीजें रखेंगे, क्या कैसे रखेंगे, ठीक है। जैसे कंपनियां अगर आपको कोई न्यूज देना भी है तो वहां पर ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सारी चीजें बनाई गई हों, ये सारे तथ्य आपके अलग-अलग चीजों पर निर्भर करते हैं। अब हम आपसे बात कर रहे हैं, जैसे यहां न्यायपालिका का योगदान हमने देखा तो बड़ा व्यापक योगदान ना। अब न्यायपालिका के संगत में, यहां वो न्यायपालिका के संगत में मैं आपसे चर्चा नहीं कर रहा हूं, जैसा कि हम पढ़ते हैं कि भारत में सुप्रीम कोर्ट का, यहां पूरे विश्व में न्यायपालिका किन-किन चीजों के तौर पर मिलती है। अगर न्यायपालिका आपकी, ठीक है, उसके जो एक तरीके से रिलेशन है, संबंध है, वो कार्यपालिका से कैसे होंगे, तो क्या चीजें उस देश में हमें देखने को मिलेगी, इन सभी पर अब हम विधिवत चर्चा करते हैं। देखिए, भारत में विधायिका और कार्यपालिका संघात्मक है, यानी यूनियन के जैसे दोनों चीजें कार्य करती हैं। जैसे संसद में पूरे भारत से जो है सांसदों का चुनाव होता, कार्यपालिका में भी जो आपके बैठते हैं तो पूरे भारत से गए सांसद हैं, उनमें से किन्हीं व्यक्तियों को चुना गया है, तो कार्यपालिका भी हमारी संघात्मक हो गई और विधायिका भी हमारी संघात्मक हो गई। लेकिन न्यायपालिका हमारे यहाँ एकात्मक है। क्यों एकात्मक है? क्योंकि केंद्र और राज्यों के स्तर पर विभिन्न न्यायपालिका हमारे यहाँ नहीं है कि केंद्र की अलग न्यायपालिका हो गई, राज्य की अलग न्यायपालिका नहीं हो गई, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे यहाँ न्यायपालिका का स्वरूप एकात्मक दिखता है, यानी उच्चतम न्यायालय सीधे रूप से उच्चतम न्यायालय के ही अधीन होगा, यानी उच्चतम न्यायालय के ऊपर कोई संस्था नहीं बैठी है। जैसे आप देखते हो कि एक कोई अधिकारी है, उस अधिकारी के ऊपर कोई और अधिकारी, उसके ऊपर कोई और अधिकारी, ऐसी चीजें यहाँ नहीं है। अपने यहाँ अगर सुप्रीम कोर्ट है तो सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कोई कोर्ट नहीं, वही सर्वोसर्वा है। समझ गए? तो न्यायपालिका का यहाँ जो जिक्र मैंने आपसे किया वो चीजें किस अनुरूप रही, इस चीज से आप वाकिफ हो चुके। अब मैं बार बार यहाँ बात कर रहा हूँ, जैसे ऊपर हमने बात किया कि न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति बढ़ती है न्यायपालिका की, तो ये जो अधिकार है न्यायिक आपका पुनर्विलोकन का, जुडिशियल रिव्यू का, इस अधिकार के बारे में अगर हम व्यापक चर्चा करें तो यहाँ जो तथ्य आपको निकल के आएँगे वो चीज ये निकलेंगे कि न्यायपालिका को ये जो अधिकार है ये पहले से ही प्राप्त है। जुडिशियल रिव्यू का अधिकार न्यायपालिका को पहले से प्राप्त होता है। अब इसकी व्याख्या संविधान के आधारभूत लक्षणों के एक अंग के रूप में जब कर दी जाए तो न्यायपालिका उसको अपनी पावर में धीरे धीरे क्या करती है, कहीं ना कहीं इनहेंस कर लेती है, अपनी शक्ति को बढ़ा लेती है। क्योंकि न्यायपालिका अगर बोल रही कि यह संविधान के आधारभूत लक्षणों का एक अंग है न्यायिक पुनर्विलोकन, ठीक है, संसद ने कोई ऐसा कानून बनाया जो फंडामेंटल राइट को आपके डिक्रीज कर रहे, तो उस फंडामेंटल राइट को डिक्रीज करने वाले कानूनों को भी न्यायपालिका अपनी शक्ति के जरिए क्या कर सकती है, नन जीरो घोषित कर सकती है। वहीं पर चीजें इस न्यायपालिका की शक्ति में कहीं नहीं कहीं ना कहीं इजाफा होना प्रारंभ हो जाता है। अब हम बात करते हैं जुडिशियल एक्टिविज्म की, यानी न्यायिक सक्रियता की। यह शब्द आपके सामने जैसे ही आया तो मन में सवाल उठा कि यह है क्या, न्यायिक सक्रियता किसे बोलते हैं? क्या हम लोग बहुत तेज हैं, किसी मामले को जानते हैं, किसी अगर मान लीजिए कोई ऐसी चीज हो गई कि कहीं पर भीड़ भाड़ हो में बवाल हो गया, कुछ भी हो गया, तो हम उसके बारे में जान के एफआईआर करा दे, क्या ये न्यायिक सक्रियता है? देखिए ध्यान दीजिए, न्यायिक सक्रियता की जो परिभाषा है यह दूसरे परिप्रेक्ष्य में बोली गई है। क्या है? जब न्यायपालिका विधायिका तथा कार्यपालिका के लिए निश्चित किए गए कार्यों में हस्तक्षेप करने लगे तो उसे न्यायिक सक्रियता कहते हैं। यानी न्यायपालिका इतनी ज्यादा एक्टिव हो जाए कि जो विधायिका है यानी कानून बनाने की संस्था है और जो कार्यपालिका है जो इसका पालन करवाने की संस्था है कानून को, उसके द्वारा जो किए गए कार्य निश्चित किए गए उसमें भी न्यायपालिका अपनी हस्तक्षेप को बढ़ा दे, इसी को क्या बोलते हैं, न्यायिक सक्रियता बोलते हैं। ठीक है, अब सारी चीजें न्यायपालिका का इतना बड़ा रोल आप देख रहे हैं कि हर जगह न्यायपालिका, हर जगह न्यायपालिका, न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र इतने बढ़ रहे हैं, तो ये सब कुछ न्यायपालिका का होना आखिर किस सिद्धांत को विस्तारित करता है। यहां पर अगर हम इसकी जड़ में जाएं तो जड़ में जाने पर एक चीज आपको स्पष्ट रूप से क्या मिलेगा कि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत दिया गया, उस सिद्धांत के अनुरूप ही जब राजतंत्र होता था तो राजतंत्र में जो है राजा को निर्देश दिया जाता था कि आप न्याय कैसे करोगे, जो सृष्टि जिसकी रचना भगवान के द्वारा या किसी ऐसे सर्वे सर्वा इंसान के द्वारा की गई है, ठीक है, ऐसे प्राणी के द्वारा की गई जिसमें सब कुछ सारे मानव व्यक्ति आते हैं, तो उसके लिए न्याय क्या की बातें क्या-क्या होनी चाहिए, उन सभी के सिद्धांत को हम अगर देखें, ध्यान दीजिए, प्राचीन व मध्यकाल में राजा का न्याय निरंकुश था। निरंकुश का अर्थ होता है कि इस न्याय पर किसी का भी रोकथाम नहीं थी, किसी का अंकुश ना हो, यानी राजा ने जो कह दिया वो कह दिया, अब उसको प्रधानमंत्री काटने तो जाएंगे नहीं। यानी राजा का जितनी चीजें उसके सब मुंह से निकल गई वह पत्थर की लकीर साबित हो गई। उसे यह सिद्ध नहीं करना पड़ता था कि न्याय की प्रक्रिया वस्तुनिष्ठ और पारदर्शी है। यानी राजा को यह जरूरी नहीं है कि राजा ने जो बोला अब राजा चले स्वयं साबित करे कि मैंने सारी चीजें जो है जिसको यह दंड दिया उस दंड के बारे में मैंने सभी चीजें सुनी है। राजा को गुस्सा आ गया तो कह दिया इसको फांसी दे दो, तो उसको फांसी हो गई। ठीक, उसके न्याय पर कोई भी अंकुश नहीं लगा सकता था, कोई भी प्रतिबंध नहीं था, और इसीलिए उस न्याय को निरंकुश बोला जाता था। समझ गए? लेकिन आधुनिक अगर काल की बात करूं मैं आपसे, आज के दिनों में व्यक्ति का महत्व बढ़ गया है, हर एक व्यक्ति का जीवन का महत्व है, इससे बढ़ने से पारदर्शिता बढ़ी है, जिसकी अभिव्यक्ति प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के रूप में हुई है। एक थ्योरी आई है कि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत क्या है। अगर दुनिया में हर व्यक्ति है तो हर व्यक्ति की गरिमा है, हर व्यक्ति का एक अपना क्या है, अधिकार है, उसी को बारे में यहां हम चर्चा करने जा रहे हैं। देखिए, प्राकृतिक जो न्याय है एक गतिशील अवधारणा है। गतिशील अवधारणा का मतलब कि हमेशा लगातार कॉन्टिन्यूअस रूप में जो चलती रहेगी, ठीक है, हमेशा चलने वाली एक सिद्धांत है, अवधारणा है। अर्थात इसका अर्थ पूर्णतः सुनिश्चित ना होकर समय के साथ बदलता रहता है। यानी जब चीजें जैसी आई, जैसी जैसी कंडीशन आती है, उसी अनुरूप प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत बदलता चला जाएगा। समझ गए? अब इसके अंतर्गत आखिर क्या-क्या चीजें शामिल की जाती हैं, आइए इन पर चर्चा करते हैं। ध्यान दीजिए, अगर कोई अभियुक्त है, ठीक है, जिस पर दोष कोई लगा है, उसको निर्णय से पूर्व अपना पक्ष रखने का अवसर जरूर मिलना चाहिए। यह प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत बोलता है, ठीक है, कि जिसको हम, जिस पर हमने दोष दिया पहले उसकी बातों को सुनिए, क्या वो उसमें शामिल है जो दोष हम उसको दे रहे हैं। दूसरा इसका सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा क्या है कि न्यायाधीश को निर्णय सुनाने से पूर्व दोनों पक्षों को ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए, जिस पर आरोप लगाया जा रहा और जो आरोप लगा रहा है, इन दोनों पक्षों को सुनना चाहिए। यह प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत है। न्यायाधीश को निर्णय करने की प्रक्रिया में अपने व्यक्तिगत विचारों, आदर्शों व पूर्वाग्रहों से तटस्थ रहना चाहिए। यानी अगर न्यायाधीश निर्णय करने जा रहा है किसी मुद्दे पर तो उसके जो व्यक्तिगत विचार हैं वो भी वहां पर कार्य नहीं करने चाहिए। उसके अपनी जो चीजें हैं, आदर्श जिन चीजों को मानता है कि एक समाज में ऐसे आदर्श बने होने चाहिए, इन सारी चीजों को पहले उसको खंडित करना होगा। पूर्वाग्रह भी वो नहीं लगाएगा कि जैसे मान लीजिए किसी अपराधी को देखा गया कि छूट दी गई, उसके बाद उसने कई आपके जो है जघन्य अपराध कर डाले, तो ये सारी चीजों से भी उसको हटना पड़ता है, ठीक है, उसको इन सारे मामलों से तटस्थ रहना पड़ता है, एक जगह अपने आप को रोक के फिर निर्णय सुनाना पड़ता है। चौथी बात क्या बोली गई है कि निर्णय सुनाते समय सिर्फ निर्णय ही नहीं अपितु कारण भी स्पष्ट किए जाने चाहिए कि भाई किसके आधार पर हम आपको फला सजा दे रहे, ठीक है। निर्णय ही नहीं, निर्णय सुना दिया कि आपको 302 के तहत फांसी दी जा रही, ऐसा नहीं, कारण भी स्पष्ट किया जाना चाहिए कि आपको भैया किन आधार पर फांसी की सजा सुनाई जा रही, ठीक है, जिनके आधार पर निर्णय दिया गया वह सभी कारण स्पष्ट किए जाएं। यह प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत है। अगला पार्ट क्या बोलता कि किसी भी आरोपित को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। यही चीजें आप अनुच्छेद 21 को जब आप पढ़ते हैं, ठीक है, अनुच्छेद 20 और 21, 22 में भी आपको चीजें, मतलब बहुत सारी चीजें यहां पर मिलती हैं हमारे फंडामेंटल राइट के दौरान, कि जहां आपको ये सारी चीजें भारत के संविधान में भी पूर्ण रूप से द्रष्टव्य होती हैं कि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत भारत ने भी उतने ही व्यापक तरीके से अपने देश में भी लागू किया जितना कि दुनिया एक आदर्श को लेकर चलती है, ठीक है, जो दुनिया में मानक है उन सारे मानकों को भी भारत ने अपने यहां लागू किया। अब हम बात करने जा रहे हैं, हमने विधायिका के बारे में बात किया, हमने कार्यपालिका के समस्त स्वरूपों को देखा, हमने न्यायपालिका के लिए बेहतर आदर्श स्थिति क्या हो सकती है उसके बारे में चर्चा किया। अब सबसे जो महत्वपूर्ण बिंदु है, आखिर इन सभी को हम बात बार बार बात कर रहे, राज्यपालिका की बात कर रहे, तो राज्यपालिका में जिस स्वरूप के बारे में हम बात करते हैं वह स्वरूप क्या होता है, उन स्वरूपों के विभिन्न आयाम दुनिया में कैसे कैसे देखने को मिलते हैं। हम देखते हैं कि लोकतंत्र क्या है, जो भारत को हम परिभाषित करते दुनिया में लोकतंत्र के क्या क्या अहम रोल जो है योगदान है, यानी दुनिया में क्या हर जगह डेमोक्रेसी है, क्या हर राष्ट्र गणतंत्र है। आइए अब इन्हीं सारी चीजों पर हम एक नजर डालते हैं और दुनिया में जितने भी तरीके की सरकारें बनते हैं उन सभी के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, क्योंकि यहां से प्रश्न पूछता है। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिए, अब हम पढ़ने जा रहे हैं लोकतंत्र के बारे में, यानी लोगों के शासन के बारे में, जिसको आप बोलते हैं डेमोक्रेसी। ठीक है, डेमोक्रेसी का आशय क्या होता है? अब्राहम लिंकन ने इसकी परिभाषा दी थी कि जनता के द्वारा जनता के लिए शासन ही क्या है, लोकतंत्र है। समझ गए? लोगों का लोगों के ऊपर ही शासन क्या कहलाता है, लोकतंत्र कहलाता है। और ऐसी परिभाषा अमेरिका के राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन के द्वारा दी गई। यहां पर हम समझते हैं कि लोकतंत्र क्या है। लोकतंत्र सरकार का वह रूप है जिसमें सर्वोच्च सत्ता लोगों के हाथों में होती है। यानी अगर हम अपने देश के निवासी हैं तो जो सरकार में बैठे लोग हैं उनमें जो पावर है वो मेरे जरिए है। ठीक है, हम लोग भारत के परिप्रेक्ष्य में यह जानते हैं क्योंकि हम ही ने उनको चुनकर भेजा है। एक लोकतांत्रिक देश में प्रत्येक नागरिक के पास एक वोट होता है, यानी हर एक नागरिक के वोट की वैल्यू एक है, जिसे सरकार की नीति के पक्ष में या उसके खिलाफ वोट दिया जा सकता है। हम सरकार से चाहें खुश हैं तो हम सरकार को वोट दे सकते हैं, अगर हम नाखुश हैं तो हम किसी और को वोट देंगे, लेकिन सरकार को नहीं देंगे। इस पर कोई भी रोक टोक नहीं है। यानी इसके अलावा अगर हम बात करें तो लोकतंत्र में नागरिकों की प्रतिक्रिया सरकार की नींव के रूप में कार्य करती है। सरकार तभी बनेगी जब लोग उसे वोट देंगे, लोग उसके कार्यों से खुश होंगे। अगर लोग उसके कार्यों से खुश नहीं हैं तो सरकार को पलटने में पूरी जो है उनके पास शक्ति होती है। अब विश्व में जो लोकतंत्र है, लोकतंत्र की परिभाषाओं को अलग-अलग जो विद्वान हुए, विधिशास्त्री हुए, इनके द्वारा क्या क्या, कैसे कैसे परिभाषित किया गया, अगर इसको देखें तो ध्यान दीजिए। सबसे पहला जो आपके विधिशास्त्री का नाम आता है वह है शिले। सिले ने क्या बोला कि लोकतंत्र एक ऐसी सरकार है जिसमें सभी का हिस्सा होता, यानी उस देश में रहने वाला हर नागरिक अगर कहीं ना कहीं भाग ले रहा, ठीक है, उस देश के कानूनों में, उस देश में हर एक उसका हक है, तो वहां समझ जाइए कि लोकतंत्र है। ब्राइस ने क्या बोला? ब्राइस ने कहा लोकतंत्र लोगों का शासन है जिसमें लोग संप्रभु इच्छा को वोट के रूप में व्यक्त करते हैं। यानी हमारी इच्छा कैसी है, संप्रभु है। अगर दिल में हमारे आ रहा कि हम तुम्हें वोट नहीं देंगे तो हमसे कोई जबरदस्ती वोट नहीं ले सकता। हम अपने ऊपर जो है किसी भी बाहरी प्रभाव से मुक्त हैं, हम जैसा चाहेंगे वैसा करेंगे। यानी वोट का जो के रूप में अगर हमें व्यक्त करना तो संप्रभु इच्छा को हम अपने वोट के रूप में व्यक्त करते, वह लोकतंत्र की परिभाषा है और इसको दिया है ब्राइस ने। तीसरी बात करते हैं डाइसी का। डाइसी के अनुसार लोकतंत्र वह शासन है जिसमें देश का बड़ा भाग शासन करता है। समझ गए? तो यह लोकतंत्र की परिभाषा कुछ विधिशास्त्रियों के द्वारा दी गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं, जिनमें विभिन्न आधारों पर आप बहुत ही व्यापक आपका बहुत ही आपका जो है मतलब एक तरीके से मैं बात करूं रोचक, अब यहां पर पॉइंट आपका शुरू हो रहा है कि विभिन्न आधारों पर लोकतंत्र। आप लोग जो अधिकतर मैंने बच्चों में क्वेरी देखी है कि लगभग लोग कंफ्यूज रहते हैं कि अच्छा हमें सर बता दीजिए प्रत्यक्ष शासन और अप्रत्यक्ष शासन में अंतर क्या है, ठीक है, एकात्मक शासन संघात्मक शासन में अंतर क्या है, संसदीय व्यवस्था और जो है अध्यक्षात्मक शासन में क्या अंतर पाया जाता है, साम्यवादी सरकार क्या होती है, उदार लोकतंत्र क्या है, एक दलीय सरकार क्या है, बहुदलीय सरकार क्या है, ठीक है, इन सभी के बारे में अब हम लोग अच्छी विधिवत रूप से चर्चा करेंगे। यानी सभी आधारों को हमें देखना है और यहां से प्रश्न सीधा सीधा बनता है, आपको सीधा दे देगा पॉइंट, ठीक है। लोक सेवा आयोग के पेपर को जब आप उठाएंगे तो उसमें सीधा दे देता है, प्री में भी आप देखिए बहुत क्वेश्चन मिलेंगे, सीधा क्वेश्चन देगा कि निम्न में से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष जो है शासन के बीच में अंतर कौन सा है। चार ऑप्शन दे दिया है या कौन सा नहीं है, या आपसे पूछ लेगा एकात्मक शासन के लक्षण कौन से हैं या संघात्मक शासन के लक्षण कौन से हैं, या सीधा सीधा देश के नाम दे देगा, वहां पूछेगा निम्न में से किस देश में एकात्मक शासन है या संघात्मक शासन है या प्रत्यक्ष लोकतंत्र है या अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है। तो चलिए अब हम इन सभी पर विधिवत चर्चा शुरू करते हैं। देखिए, अगर हम विभिन्न आधारों पर विभिन्न आयामों पर लोकतंत्र के बारे में पढ़ें तो सबसे पहला जो प्रकार बनता है या जनता और शासन के संबंध के आधार पर लोकतंत्र कितने होते हैं, यानी वहां की जो निवास करने वाली जनता है और उन पर जो शासन करने वाले लोग हैं, इन दोनों के संबंध के हिसाब से लोकतंत्र के दो प्रकार होते हैं। पहला लोकतंत्र होता है डायरेक्ट, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र। दूसरा होता है आपका अप्रत्यक्ष यानी इनडायरेक्ट जो है डेमोक्रेसी। समझ गए? इसके व्यापक रूप को अभी आगे हम चर्चा करेंगे। दूसरा अगर हम आधार देखें, दूसरा कौन सा आधार बनता है? दूसरा आधार बनता है कि केंद्र में जो सरकार है और प्रांत जो अलग अलग है, जैसे अपने यहां 28 राज्य हैं वर्तमान में, ठीक है, और केंद्र में जो गवर्नमेंट है, तो इन राज्यों के और केंद्र के साथ संबंध कैसे हैं, इस आधार पर भी सरकारें बनती हैं। और इस आधार पर दो तरह की सरकार है, एक आपकी है एकात्मक सरकार जैसे ब्रिटेन जैसे देशों में, और दूसरी सरकार होती है संघात्मक जो अमेरिका और यूएसए में दोनों जगहों पर आपको देखने को मिलती है। ठीक है, तो संघात्मक सरकार, एकात्मक सरकार, केंद्र और प्रांत के संबंध के आधार पर दो तरीके की आपकी सरकारें होती है। ठीक है, लोकतंत्र एक तरीके से होता है। अगली बात करते हैं तीसरा आधार की विधायिका और कार्यपालिका के संबंधों के आधार पर कितने प्रकार के लोकतंत्र आपको मिलेंगे। पहला होता है संसदीय पार्लियामेंट्री सिस्टम जो भारत और इंग्लैंड जैसे देशों में देखने को मिलेगा। दूसरा होता है अध्यक्षात्मक शासन प्रेसिडेंशियल रूल जो अमेरिका जैसे देशों में देखने को मिलता है। समझ गए? तो विधायिका यानी जो कानून का निर्माण कर रही और जो कानूनों का पालन करवा रही, यानी लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के जब हम रिलेशंस के बेस पर देखें तो दो तरीके की गवर्नमेंट बनती है, एक पार्लियामेंट्री और दूसरी आपकी कौन सी, प्रेसिडेंशियल FORM OF GOVERNMENT. ठीक है, अब हम बात करते हैं कि दलों की संख्या के आधार पर। ठीक है, नंबर ऑफ पार्टीज के बेस्ड पर अगर हम देखें कि लोकतंत्र के कितने प्रकार आपको देखने को मिलते हैं, तो इनके आधार तीन, इनके प्रकार आधार पर तीन प्रकार के लोकतंत्र दुनिया में आपको द्रष्टव्य होंगे। पहला क्या है, एक दलीय, जहां पर सिंगल पार्टी काम करती, जैसे रसिया, चाइना। दूसरा है द्विदलीय, जहां पर आपकी बायलेटरियल पार्टियां हैं, ठीक है, जैसे अमेरिका हो गया, ब्रिटेन हो गया, केवल दो पार्टियां। और तीसरा आपको दिखता है बहुदलीय, जैसे भारत, ठीक है, पार्टियों की भरमार है, एक छोटा सा आदमी जो गांव में रह रहा वो भी एक सरकार बनाने के लिए अपना दावा पेश कर देता है कि हम 302 जो जितनी अपनी सीटें हैं उन सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, ठीक है। तो बहुदलीय सरकार अपने भारत में है, द्विदलीय सरकार आपको अमेरिका और ब्रिटेन में दिखाई देती है। और वहीं साथ ही साथ जब एक दलीय सरकार की बात करते हैं तो वह रसिया और चीन में दिखाई देती है। अब पहली बात हम करते हैं कि जनता और शासन के संबंध के आधार पर लोकतंत्र कैसा होता है। ध्यान दीजिए, प्रत्यक्ष लोकतंत्र, मैंने बात किया कि दो तरीके के लोकतंत्र होते हैं जनता और शासन के संबंध के आधार पर। पहली चीज होती है आप प्रत्यक्ष लोकतंत्र, दूसरी होती है अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष लोकतंत्र यानी डायरेक्ट जो आपकी डेमोक्रेसी है उस प्रणाली को संदर्भित, संदर्भित का मतलब बताती, इशारा करती, इंगित करती, ठीक है, इंडिकेट करती है, जिसमें नागरिकों को निर्णय लेने की प्रक्रिया में भाग लेने का अधिकार है। इसके विपरीत अप्रत्यक्ष लोकतंत्र से तात्पर्य एक ऐसे लोकतंत्र से है जिसमें नागरिक अपना प्रतिनिधि चुनते हैं, सरकार के प्रशासन में सक्रिय रूप से भाग लेते और अपनी ओर से कार्य करते हैं। समझ गए? तो इनडायरेक्ट आपका जो वहां पर भी डेमोक्रेसी होगी, वहां पर नागरिक जो होंगे, उसमें रहने वाले जो व्यक्ति होंगे, वो अपना प्रतिनिधि चुनते हैं, जैसे हम लोग अपना चुनते हैं, और वो हमारे प्रतिनिधि सरकार के प्रशासन में सक्रिय रूप से भाग लेते और अपनी ओर से कार्य करते हैं। समझ गए? तो डायरेक्ट और INDIRECT ELECTION में आप सीधा सीधा समझ गए। अब हम समझते हैं व्यापक रूप में कि भाई डायरेक्ट जो आपकी डेमोक्रेसियां हैं उनमें कि उनको परिभाषित कैसे करेंगे, उनके हमें कहां कहां पर रूप दिखाई देने देंगे। ध्यान दीजिए, प्रत्यक्ष लोकतंत्र या जिसे अन्यथा शुद्ध लोकतंत्र या सहभागी लोकतंत्र कहा जाता है, वह एक ऐसा कानून है जिसमें सरकार के कानूनों और नीतियों से संबंधित निर्णय सीधे लोगों द्वारा लिए जाते हैं। इसमें देश के नागरिकों से दिन प्रतिदिन निर्णय लेने और सरकार के प्रशासन में प्रत्यक्ष भागीदारी की आवश्यकता होती है। इसको ऐसा समझिए कि जहां पर भी प्रत्यक्ष लोकतंत्र, इसकी तीन चार चीजें मिलती है, इसको प्रत्यक्ष लोकतंत्र बोलते हैं या शुद्ध लोकतंत्र बोलते हैं या सहभागी लोकतंत्र बोलते हैं। कहीं कहीं पर आपको ऐसा लिखा मिल जाएगा कि निम्न में से कौन सा एक सहभागी लोकतंत्र की जो है आ, वो क्या कहते हैं, विशेषताएं हैं। तो वहां आप ये परेशान मत होना कि सहभागी लोकतंत्र भाई क्या, कौन सा नया शब्द सुनने को मिल गया। इसे प्रत्यक्ष लोकतंत्र को ही बोलते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो शुद्ध लोकतंत्र है या सहभागी जो लोकतंत्र है, यही आपका प्रत्यक्ष लोकतंत्र के तौर पर जाना जाता। यह एक ऐसा कानून है जिसमें सरकार के कानूनों और नीतियों से संबंधित निर्णय सीधे लोगों द्वारा लिए जाते हैं। यानी यहां पर कोई कानून बनना तो हर एक व्यक्ति क्या करेगा, सीधे पार्टिसिपेट करेगा। इसमें देश के नागरिकों से दिन प्रतिदिन निर्णय लेने और सरकार के प्रशासन में प्रत्यक्ष भागीदारी की आवश्यकता होती है। स्विट्जरलैंड उन देशों में है जहां प्रत्यक्ष लोकतंत्र जो है प्रचलित है। छोटा सा देश है, यहां के सारे लोग जो सारे निवासी हैं, कोई कानून बनना है तो उसमें डायरेक्ट रूप से भाग लेते हैं। समझ गए? तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र की जो परिभाषा रही, हमेशा दिमाग में बना लें कि अगर सरकार कानून बना रही, कोई नीति बना रही, तो उन निर्णयों में सीधा सीधे जनता जनता की भागीदारी होगी। अब अन्य व्यापक इसकी चीजों को देखें तो जो रूप ऐसा सरकार का हमें मिलेगा, यानी जहां प्रत्यक्ष लोकतंत्र होगा, यहां हर कानून, हर एक नीति, हर एक बिल केवल तभी पारित किया जाता जब देश के सभी नागरिकों द्वारा मतदान किया जाता। देश का हर एक नागरिक मतदान कर देगा उस निर्णय पर, तभी कोई बिल आएगा। यहां सरकार के सभी लोग एक साथ मुद्दों को उठाते, एक निर्णय के साथ आने के लिए चर्चा में आते जो सभी के लिए सहमत हों। इसलिए देश के नागरिकों को कानून बनाने और उन्हें प्रभावित करने वाले मामलों में सीधा कहना है। ठीक है, यानी अगर देश का नागरिक है वहां पर स्विट्जरलैंड जैसे देश में, तो वहां कानून बनाने का एक तरीके से कहीं ना कहीं क्या उसके पास भी तो हक गया। जब हमारा वोट गवर्नमेंट हमसे पूछ रही कि फला कानून बनाना है, इस पर अपना राय दीजिए, तो वहां वो नागरिक सीधा सीधा भाग लेता है। अब हम बात करते हैं आपके अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में जब हम देखें, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र या इसको लोकप्रिय रूप से प्रतिनिधि लोकतंत्र कहा जाता है, रिप्रेजेंटेटिव आपकी डेमोक्रेसी। समझ गए, प्रतिनिधि लोकतंत्र। अब प्रतिनिधि लोकतंत्र क्या है, यानी कि हम शासन सीधा ना करके हमने प्रतिनिधियों को चुन लिया, रिप्रेजेंटेटिव को चुन लिया, विधायक को चुन दिया, सांसद को चुन दिया, और वह जाकर के सरकार में बैठ गए और सरकार चलाने लगे। इसी को क्या बोलते हैं, प्रतिनिधि लोकतंत्र बोलते हैं। सरकार की व्यवस्था है जिसमें लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं, संसद में उनका प्रतिनिधित्व करते हैं और सरकार चलाने में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। यह चीज क्या बन गई, यह चीज बन गई हमारे अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की विशेषता। इसीलिए महत्वपूर्ण निर्णय लेने, नीतियों के निर्माण में नागरिकों की भागीदारी जो है यहां पर सीमित है। जनसंख्या भाई इतनी बड़ी है, हर एक व्यक्ति से अगर हम राय लेने लगेंगे तो कभी कोई एक मुद्दे पर तो सहमत होगा ही नहीं।
सौ प्रतिशत तय है कि भारत जैसे देश में अगर हम किसी एक कानून पर सारे व्यक्तियों का अगर जो है निर्णय लेने लगे तो गवर्नमेंट कभी कोई कानून बना ही नहीं पाएगी। इसीलिए विश्व में जितने बड़े देश होते हैं उनमें अधिकतर अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का ही चयन किया जाता है। भारत में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का सामान्य उदाहरण आपको दृष्टव्य होगा। समझ गए? अपने यहां क्यों लाया गया? क्योंकि हमारी जनसंख्या बहुत व्यापक रही। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र से एक राजनेता चुना जाता, जो संसद में उसके लिए मतदान करने वाले लोगों का प्रतिनिधित्व करता है। जैसे हम अपना सांसद चुन लेते, हम अपना विधायक चुन लेते, तो विधायक तो राज्य सरकार में बैठता, लेकिन जो सांसद होता वो केंद्र सरकार में बैठता है। यह स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव पर निर्भर करता कि जिसमें वर्तमान में शासन कर रहे लोगों के पास खोने का एक उचित और उचित मौका है। यानी अगर स्वतंत्र रूप से चुनाव हुए, निष्पक्ष चुनाव हुए, तो जिसको मैंने भेजा था उसने अगर काम सही से नहीं किया तो मैं क्या करूंगा, उसको वापस बुला लूंगा, अगली बार उसको वोट मैं नहीं दूंगा। यही तो चीजें क्या है, वो व्यक्ति के अंदर ऐसा होना चाहिए कि मैं सही से काम नहीं कर पाया तो मेरी सीट जो है चली जाएगी, अगले बार लोग हमें वोट नहीं देंगे। तो ये अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का ये क्या होता ही है, सबसे बड़ी खूबी है। इसीलिए निर्वाचित राजनेता को कार्यालय से हटाया जा सकता और समुदाय के लिए उनके द्वारा किए गए कार्यों के लिए जवाबदेह बनाया जा सकता। भाई हमने आपको चुना था कि हमारे सांसद जी हमारे क्षेत्र में जितनी समस्याएं हैं उसको दूर करेंगे, लेकिन आप वहां पहुंचने के बाद पांच साल हमें भूल गए, तो अगले जब इलेक्शन आएगा तो वहां पर हम आपको याद दिलाएंगे। ऐसा होना चाहिए। आगे अब हम बढ़ते हैं कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र के बीच महत्वपूर्ण अंतर क्या है। एक खाका अगर हम खींचे कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र के बीच में महत्वपूर्ण अंतर आपको क्या देखने को मिलेगा। ध्यान दीजिए, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र के बीच अंतर को निम्नलिखित आधारों पर स्पष्ट रूप से खींचा जा सकता है। यानी अगर हम DIRECT ELECTION और इनडायरेक्ट, मतलब DIRECT DEMOCRACY इनडायरेक्ट उनके बारे में बात करें कि जो अलग-अलग आपको लोकतंत्र देखने को मिलते हैं, ठीक, तो यहां पर क्या होगा, जितने आपको राष्ट्र अलग-अलग देखने को मिलेंगे उनमें जो जो चीजें फीचर्स के तौर पर आएंगी उनको समझिए आराम से, क्योंकि यहीं से प्रश्न आपका बनता है कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोक जो है लोकतंत्र के बीच में क्या अंतर है। ठीक है, चलिए भाई देख लेते हैं। ध्यान दीजिए सारे लोग, जो प्रत्यक्ष आपका लोकतंत्र होगा इसकी जो सरकार की प्रणाली के रूप में वर्णित करते हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र को सरकार की प्रणाली के रूप में वर्णित करते हैं, यानी इसको बता सकते हैं जिसमें कानूनों का कार्यान्वयन देश के सभी नागरिकों के सामान्य वोट से संभव है। दूसरी ओर अप्रत्यक्ष लोकतंत्र सरकार का वह रूप है जिसमें देश के नागरिक उन प्रतिनिधियों को वोट देते हैं जिन्हें उनकी ओर से निर्णय लेने का अधिकार है। यानी अगर DIRECT ELECTION कहीं पर है, डायरेक्ट लोकतंत्र कहीं पर है आपका सीधा सीधा, ठीक है, हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर डायरेक्ट लोकतंत्र है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, तो इसमें जो कुछ कानून बनेंगे, जिन कानूनों का कार्यान्वयन होगा, उनमें देश के सभी नागरिक सामान्य वोट से करेंगे। ठीक है, सारे लोग वोट के द्वारा उस पर अपनी राय देते हैं। दूसरी ओर अगर इनडायरेक्ट आपकी क्या है डेमोक्रेसी, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र मान लीजिए है, तो वहां सरकार का यह वह रूप है जिसमें देश के नागरिक उन प्रतिनिधियों को वोट देते हैं जिन्हें उनकी ओर से निर्णय लेने का अधिकार है। समझे? तो दोनों में सबसे बड़ी चीज वोट देने के अधिकार ही, हम सीधा सीधा उस मुद्दे के, उस कानून को वोट दे रहे कि हम अपने कानून बनाने वाले को वोट दे रहे, यह दोनों में बहुत व्यापक अंतर होता है। समझ गए? पहली चीज सबसे बड़ी ये आपकी यही क्लियर हो गई। दूसरी बात, प्रत्यक्ष लोकतंत्र में सरकार की नीतियों, कानूनों और अन्य मुद्दों से संबंधित निर्णय लोगों द्वारा लिए जाते हैं। जो DIRECT ELECTION होते हैं वहां सरकार को अगर कोई पॉलिसी बनानी, कोई लॉ बनाना या अन्य मुद्दे से संबंधित कोई निर्णय लेना है तो वह लोगों के द्वारा लिया जाएगा, वहां के जो रहने वाले निवासी हैं वह निर्णय लेंगे। समझ गए? इसके विपरीत एक अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधियों का चयन करते हैं, कानूनों और नीतियों के निर्माण पर निर्णय लेते हैं। यह किसकी परिभाषा हो गई? यह है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की परिभाषा हो गई, क्योंकि हमने अपने प्रतिनिधि को चुना और वह प्रतिनिधि कानून और नीतियों के निर्माण पर निर्णय लेगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें अगली चीज क्या है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र में पूरा समुदाय विधायिका बनाता है। यानी अगर DIRECT ELECTION, DIRECT DEMOCRACY की बात किया जाए तो उसमें रहने वाले जितने लोग हैं वो सभी चूंकि कानून में बराबर भागीदारी करते हैं, इस वजह से जो विधायिका का निर्माण होता, लेजिस्लेचर का निर्माण होता, वो पूरे समुदाय से मिलकर होता है। वही चीज अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में देखें तो जीतने वाली पार्टी के चुने हुए प्रतिनिधि सरकार बनाते हैं और विधायिका का हिस्सा होते हैं, क्योंकि हमने अपने सांसदों को चुन लिया, अब सांसद हमारे लिए क्या करेंगे, विधायिका के हिस्से के तौर पर हमारे लिए कानूनों का निर्माण करेंगे। समझ गए? जबकि प्रत्यक्ष लोकतंत्र छोटे देशों के लिए सबसे उपयुक्त है, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र बड़े देशों के लिए सबसे अच्छा विकल्प होता है। ठीक है, इसीलिए जैसे स्विट्जरलैंड जैसा देश है, छोटा सा देश है, उसके लिए यह विधि सबसे उपयुक्त है, क्योंकि वहां पर लोग उतना समय गवर्नमेंट के लिए रखेंगे। लेकिन भारत जैसी चीजों में मैंने क्या बताया कि यहां किसी भी कानून पर अगर किसी का हम वो लेना चाहें कि भाई फला जो है निर्माण हमें करना है, नीति बनानी है, तो इस पर आप लोग अपनी राय दीजिए, तो कभी भी लोग एकजुट होंगे ही नहीं। आधे लोग इधर सरकार से खफा रहेंगे, आधे लोग इधर सरकार से खफा रहेंगे, तो कभी भी गवर्नमेंट आपकी किसी भी मुद्दे पर कानून बना ही नहीं पाएगी। ऐसी चीजें हमें देखने को मिल जाएंगी। तो आज हमने इतनी चीजों को पढ़ लिया है। कल बाकी जो आपके तीन और रूप बचते हैं उनके सभी के बारे में, ठीक है, हम चर्चा करेंगे। एकात्मक शासन के गुण क्या है, दोष क्या है, ठीक है, संघात्मक शासन क्या है, गुण क्या है, दोष क्या है, ऐसे ही सभी के रूपों में हम लोग अगली क्लास में चर्चा करेंगे। तब तक इस चीज को पढ़िए बहुत विधिवत तरीके से, इसको बहुत अच्छे से समझिए। लेक्चर को दोस्तों को भी अपने शेयर करते रहिए क्योंकि यह पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको व्यापक तौर से समझिए। तो अगले पार्ट में मिलते हैं, तब तक मस्त होकर पढ़िए। इसकी पीडीएफ जो है आपको ग्रुप पर उपलब्ध करवा दी जाएगी, ठीक है। पीडीएफ के सब्सक्रिप्शन के लिए आप जरूर जो है इन तीनों नंबर पर जो है किसी नंबर पर आप बात कर सकते हैं या Pariksha Plus ऐप से सीधा सब्सक्रिप्शन तीन महीने का ले सकते हैं, जहां पर आपको डेली बेसिस पर सारी पीडीएफ उपलब्ध होती रहेगी। तो सभी का भाई बहुत बहुत धन्यवाद।